नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने यूटूब चाना अब्जेक्टिव सेंटर पर दोस्तों जो भी श्टुडेंट ऐसे हैं जो की कच्छा दस या इट यह पास है तो उनके लिए दोस्तों यहाँ पर एक रिकूरूटमेंट आया हुआ है जो की दोस्तों अपरांटिसिप की यह वेकैंसी है तो जो भी श्टुडे अपना सेंटरल कोल फिल्ड लिम्पेड में जाना चाते हैं अपरांटिसिप करना चाते है तो इनके लिए अब यह वेकैंसी आ चुकी है डेट देख सकते हैं 26-24 को यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है यह एड वाले भी हैं यहाँ पर तो अगच्छा 10 बारे आई टिया डिप्लोमा डिग्री सभी छात्रे इस फेकंसी को फिल कर सकते हैं अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर देखिए इलेक्ट्रीशियन की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो electrician का 280 post है feeder का यहाँ पर दोस्तों 150 seat है diesel mechanic का 30 seat है और welder का यहाँ पर 10 seat है ठीक और देखिए दोस्तों यहाँ पर कहा गया है कि अगर आप लोग apply करना चाहते है इस post पर तो आपके पास दोस्तों कच्छा 10 pass होना चाहिए पलस संबंधे trade में आपका ITI होना चाहिए जैसे कि मैं आप लोगों को बता दू अगर आप electrician से ITI किये हुए है तो आपके पास 280 seat है जो आप लोगों का अप्रेंटिस होगा एक वर्ष का होगा और इसके लिए योग्यता रखा गया है कि 10 पास हो और electrician trade में आपका NTC यानि की National Trade Certificate यानि की ITI का Certificate हो और 7000 रुपे पर मन्त आपको stipend भी दिया जाएगा और जो आप सबी लोगों का आयू होना चाहिए दोस्तों यह काट 2024 के अधर पर होना चाहिए और 18 वर्ष मिनिमम पूरा होना ही होना चाहिए और अधिक्तम यहाँ पर 27 वर्ष रखा गया है ठेक और देखिए दोस्तों यहाँ पर यह हो गया डिजल मेकैनिक का 30 सीट है वेल्डर का 10 सीट है कोपा देखिए Computer Operator and Programming Assistant का दोस्तों 10 सीट यहाँ पराव लेबल है एक साल का Apprentice होगा कच्छे 10 पास्तों प्लस कोपा में आपका Certificate होना चाहिए और 7000 रुपए पर मन्त है आपको भी दिया जाएगा और देखिए सहयोगी कानून सहायक का 2 सीट है एक वर्ष के लिए युजीसी दवरा अनुमोदी बिस्विद्जाले से ललवी ठेक इसमें 9000 रुपए पर मन्त है ये ग्रिजवेशन वालों के लिए है हेल्थ सानेटरी इंस्पेक्टर का दोस्तों दो सीट है एक वर्ष के लिए 10 पास्तों प्लस हेल्थ सेनेटरी इंस्पेक्टर ट्रेड में NTC सर्टिफिकेट होना चाहिए 7000 रुपए पर मन्त हिनको इस्टिपेंड दिया जाएगा Medical Laboratory Technician Pathology का दोस्तों यहाँ पर 14 सीट है यहाँ पर जो अपरेंटिस होगा इनका 15 महीने का होगा मानिता प्राप्त बोर्ट से PCB के साथ बराहमी पास हो पहले वर्स आपको 7000 रुपए पर मन्त दूसरे वर्स आपको 4700 रुपए पर मन्त आपको दिया जाएगा और इसके लिए तोस्तों देखेंगे तो 18 से 22 साल यहाँ पर एज रखा गया है ठेक? और देखें लेबोरेटर यहाँ पर टेकनीशन रेडियो लाजी का 4 सीट है 15 महिने का अप्रेंटिस होने माला है मानिता प्राप्त बोर्ट से PCB के साथ बराहमी उत्तिनों होना चाहिए डेंटल लेबोरेटरी टेकनीशन का पंदरे महिने के लिए होने माला है दो सीटें यहाँ पर है मेटकल लेबोरेटरी टेकनीशन का यहाँ पर देखिए दो सीटें है 15 महिने के लिए और यहाँ पर और देखेंगे अगर यहाँ पर सर्वेयर का 8 सीट है वायर मैन का यहां पर देखिए आ चुका है तो वायर मैन का यहां पर फांच सीट है दो साल के लिए अप्रेंटिस होगा मानिता प्राप्त बोड से दसमि उड़ी त्योड होना चाहिए पहले साल 6,000 रुपय पर मत दूसरे सार 6.6 रुपय पर मत आपको दिये जागा मकानिक रिपेयर एंड मेंटिनेंस आप वाइकल का यहाँ पर पांच सीट है मल्टी मीडी एंड वेपेज डिजाइनर का दस सीट है और देखिए यहाँ पर यह सब दो दो वर्ष का अपरेंटिस होने वाला है मकानिक आर्थ मोविंग मसीनेरी का पांच सीट है और देखिए यहाँ पर खनन इंजिनेरिंग के दोस्तों 200 सीट है कुल और गयर खनन इंजिनेरिंग के 210 सीट है एक साल का अपरेंटिस होगा डिपलोमा होना चाहिए खनन विभाग में और यहाँ पर विद्धो त्यांत्रिक, सायनिक, केंपूटर, विग्यान, इलेक्टानिक्स और संचार, इलेक्ट्रिकल, अंड इलेक्टानिक्स इंजिनेरिंग में डिपलोमा होना चाहिए आठ हजार उपया पर मन्त होना चाहिए अब भ्यारती वर्ष दोजार बिस के बार डिपलोमा होना गर्जूएट की हुआ हो और देखिए यहाँ पर है खनन इंजिनेरिंग का 24 सीट है, गैर खनन इंजिनेरिंग का 17 सीट है खनन गैर खनन गैर इंजिनेरिंग का 33 सीट है तो एक एक साल का यह होने वाला है, बिकाम में गर्जूएट होना चाहिए और यहाँ पर देख सकते हैं विद्धूत मेकानिकल इलेक्टिकल और कम्पूटर संसे इलेक्टिकल और इलेक्ट्रानिक से इंजिनेरिंग यह सभी यहाँ पर दिया किया है आवेदन करने की जो अंतिमती थी है दोस्तों 29-2024 इसका लास्ट डेट है आवेदन करने का बाकी स्टिपेंड वही है मैंने आपको ऊपर बता ही दिया है बाकी यहाँ पर देखिए 18-2024 के अधर पर आपको अपने इसकी गड़ाना करनी है 18 वर्स मिनिमम है मैक्सिमम 27 वर्स है एवं आर अर अच्चित वर्ग के लिए 18-32 वर्स है OBC वालों को 3 साल का चूट मिलेगा या 60 वालों को 5 साल का चूट मिल जाएगा ठिक बाकी फ्रस कंडिडेट के लिए यहाँ पर वही चीज़ यहाँ पर देखिए बता दिया गया है तो इसको बार बार हम नहीं यहाँ पर बताएंगे लेकिन एक बार देख सकते हैं यहीं पर कि फ्रेसर अप्रेंटिस के लिए 18-22 सालेज है और टेकनिसियन और ग्रेजुएशन अप्रेंटिस के लिए यहाँ पर 2020 के बाल डिप्लोमा होना चाहिए बाकी यहाँ पर देखिए जो इंप्रेंट चीज़े हैं वो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि देखिए जो भी आविदन करना चाहते हैं आप सभी चात्र आविदन करने के लिए अप्रेंटिसिप इंडिया.gov.in के आफिसल वेबसाइट पर जाके अपना रेश्टेशन करना होगा यह आईटियाई वाले चात्रों के लिए और जो डिप्लोमो और ग्रिजुएशन वाले हैं नेटिस.जुकेशन.gov.in का जो आफिसल वेबसाइट हैं आप लोगों को इस पर जाके रेश्टेशन करना होगा और यहाँ पर यह जो इस्टेबिलेस्मेंट नमबर दिया है यही डालके आपको सर्च करना है तो वहाँ पर आपका इस्टेबिलेस्मेंट आ जाएगा और वहीं से सलेक्ट करके आप अपना अपलाई कर पाएंगे ठेक तो यह चीजे बता दी गई हैं आप लोग देख सकते हैं और यहाँ पर देखिए आवेदन अभ्यार्थियों के द्वारा एने पियस पोर्टल पर अप्रेंटेश सीपिंडिय डाट जीवी डाट इन पर किये आवेदनों जो कि दिनांग 29.2024 से पहले किहों सिर्फ उन पर ही विचार किया जाएगा तो 29.2024 से पहले आप अपना रेश्टेशन कर देखिएगा और जो कि एने पीस पोर्टल का जो CCL में आवेदन भरते समय यदि आपको कोई समस्य आती है तो आप लोग यह जो email ID दिया गया है इस इस पर आप लोग समपर्क कर सकते हैं आवेदन करने से पहले आपको NAPS पोर्टल में आपको EKYC डिटेल पैन आदार वेरिफिकेशन यह सब आपको पूरा करना होगा ठेक और आप लोग सब कुछ अच्छे तरीके से भरिएगा देखिए यहाँ पर establishment नंबर यह जो दिया है इसी को search करके ही आप लोगोंको फारम भरना है अबर आपने कहीं से अप्रेंटिस कर रहा या कर रहे हैं तो आप लोग इस फारम को नहीं वर सकते हैं और इस में जो आप लोगोंका selection होगा आंकों आधारी प्राप्तांकों के अधार पर किया जाएगा ठेक तो आप लोग जो भी आईटिया ये डिप्लोमा डिगरी जो भी आपका नंबर है उसी के अधार पर आप लोगों का सेलेक्शन होने वाला है और देखिए यहाँ पर का गया है कि अवार्ड लेटर और अवार्ड लेटर के बाद दुवारों को दस्तवे सत्यापन की समय अपने मूल प्रमाण पत्र का सत्यापन भी करवाना होगा यह सब जो चीजे दी गए हैं आप लोग पढ़ सकते हैं वैसे कुछ खास नहीं जिनको नोटिफिकेशन लेना है दोस्तों आप लोग दोस्तों टेलिग्राम जोइन कर लिजिएगा या वहां पर आपको मिल जाएगा ठीक तो वीडियो अच्छा लगाए वीडियो को लाइक करें पने दोस्तों साथ सेर करें मिलेंगे ने इस वीडियो में थैंक्यू